तो फ्रेंड्स, आपका Total Learning चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो में क्या जानेंगे, तो गुरुत्वाकर्षण से जितने भी important question है उसको जानेंगे। और ये वीडियो paramedical, Polytechnic और आईटीआई तीनों के एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें। और हमारा टेलीग्राम एक चैनल है, आप अगर वहां पे नहीं ज्वाइन किए हैं तो जल्दी से जा कर के ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अगर आपको अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में या किसी भी क्वेश्चंस में डाउट होता है तो आप हमारा एक ऑनलाइन ग्रुप है वहाँ पे ज्वाइन कर जाइए और किसी भी क्वेश्चन में जो में दिक्कत है उसका आप फ़ोटो खींच करके आप ऑनलाइन ग्रुप में दे दीजिए, वहाँ पे आपको फिर सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, तो इसका भी डिस्क्रिप्शन लिंक में है। तो चलिए, और एक और टाइम कि हमारा मैथ का जो क्लास है वो प्रतिदिन शाम को साढ़े पाँच बजे होगा, तो वीडियो को देखना ना भूलें। और उस पर paramedical, Polytechnic, आईटीआई ये तीनों के स्टूडेंट देख सकते हैं। ठीक है, क्योंकि सभी का सिलेबस एंट्रेंस एग्जाम है, इसीलिए उसका सिलेबस सेम रहता है। ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा फर्क रहता है। तो paramedical में BIOLOGY आ जाता है, Polytechnic में G.K नहीं होते हैं और आईटीआई में BIOLOGY नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये सब थोड़ा सा चैप्टर का फ़र्क है, तो वो आप मैं बताते जाऊंगा, तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं। जो चैप्टर सामान्य है तीनों के लिए, वो चैप्टर तीनों के लिए सामान्य रहेगा। ठीक है, तो मैंने टाइमिंग बता दिया मैथ का, और सुबह में आठ बजे। ठीक है, सुबह में कितने बजे? आठ बजे। ये physics का, chemistry का और G.K, Hindi वगैरह ये सब सुबह में होंगे। और शाम को प्रतिदिन पाँच बज के तीस मिनट पे वो हमारा मैथ का क्लास होगा। ठीक है, तो आप वीडियो को देखना ना भूलिएगा। तो चलिए क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चंस को जानेंगे गुरुत्वाकर्षण बल से। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है? तो क्वेश्चन नंबर वन कहता है गुरुत्वाकर्षण बल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में सही पर विचार कीजिए। ये इस ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो सही है बताना है हमें। तो चलिए देखते हैं कौन सा सही है। तो ऑप्शन नंबर ए कहता है नियम सभी पिंडों पर लागू लागू होता है, चाहे वो विश्व की कहीं भी कहीं भी हो। और ऑप्शन नंबर बी कहता है गुरुत्वाकर्षण बल एक क्षीण बल है। और ऑप्शन नंबर सी कहता है पृथ्वी द्वारा लगाए जाने वाला गुरुत्वाकर्षण बल गुरुत्व बल कहलाता है। तो ये क्या हो जाएगा? ये तीनों ही सही है। क्या हो जाएगा? ये तीनों ही सही है, यानी इसका क्या हो जाएगा right answer? Option number D हो जाएगा, ये सभी, यानी एक का क्या हो जाएगा right answer? Option number D. चलिए क्वेश्चन नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है, देखिए क्वेश्चन नंबर दो है सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का मान निम्नलिखित में से कितना होगा। तो कितना होता है सार्वत्रिक, किसका? सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का, यानी जी का मान कितना होता है। तो आप लोग बताइए पहले।
तो मैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा 9.8 होता है। कितना होता है? 9.8 होता है, यानी दो का क्या हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा दाब का एसआई मात्रक है? तो दाब के बराबर कौन सा है या दाब का एसआई मात्रक ही बोलिए कौन सा है? तो इसका एसआई मात्रक है न्यूटन मीटर के पावर माइनस टू। इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं? पावर पढ़ते हैं, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। इसका हम लोग क्या पढ़ते हैं? पावर पढ़ते हैं। तो इसका राइट आंसर तीन का क्या हो जाएगा? Option number A newton metre के पावर माइनस टू। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद करते चलिएगा और वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ठीक है, तभी आपको समझ में आएगा कि ये क्वेश्चंस कितने इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर चार कहता है निम्न में से किन घटनाओं की व्याख्या गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से की जा सकती है? तो सार्वत्रिक नियम से की जा सकती है, वो कौन सी व्याख्याएं, घटनाएँ हैं जो गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से की जा सकती है? तो चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। तो ऑप्शन ए नंबर ए कहता है हमें पृथ्वी से बांधे रखने वाला बल गुरुत्वाकर्षण सार्वत्रिक नियम के कारण होता है। चलिए अब ऑप्शन नंबर बी पढ़ता है। ऑप्शन नंबर बी कहते हैं पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति चंद्रमा की गति किसके कारण होता है? गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है। ये ऑप्शन कह रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी क्या कहता है? सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, ये भी गुरुत्वाकर्षण सार्वत्रिक नियम के कारण होता है। ये ऑप्शन कह रहा है, मैं नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये तीनों हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? ये तीनों हो जाएगा। तो मैं कह रहा हूँ क्या, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चार का इनमें से सभी, ठीक है। सभी का यानी पृथ्वी के बांधे रखने का भी कार्य गुरुत्वाकर्षण सार्वत्रिक नियम करता है, ठीक है। कौन सा नियम? सार्वत्रिक नियम। पृथ्वी के चारों ओर जो चंद्रमा गति करती है वो भी सार्वत्रिक नियम के कारण होता है, और सूर्य के चारों ओर जो गति काम करती है वो भी सार्वत्रिक नियम के कारण। और इसमें एक और बल लगता है जो इसका नाम है अभिकेंद्र बल और अपकेंद्र बल। ये दोनों बल लग करके ये ग्रहों को हिलने नहीं देते हैं, ठीक है। क्या करते हैं? हिलने नहीं देते हैं। तो चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कहता है? रेत में खड़े होने पर किसी व्यक्ति के पैर रेत में धंस जाते हैं, लेकिन लेटने पर शरीर, उसका शरीर अपेक्षाकृत कम धंसता है। जब व्यक्ति मरुस्थली जगह पे रेत पर खड़ा होता है तो वो धंस जाता है, लेकिन वही उस पर सो जाता है तो वो खड़ा रहने की अपेक्षा कम धंसता है। क्यों कम धंसता है? इसका कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, बल के योग्य पृष्ठ का क्षेत्रफल और व्यक्ति का भार दोनों घट जाता है, ठीक है। लेटने पर क्या होता है, बल का जो जितना जगह छेकता है ना और व्यक्ति का जो भार होता है वो कम हो जाता है, वो क्या होता है, कम हो जाता है, ठीक है। जो पैर पर, जब हम लोग पैर पर खड़ा होते हैं तो सारा जो केंद्रित एक तरह से केंद्र बन जाता है हमारा पैर, तो भार क्या हो जाता है, सारा पैर पे आ जाता है, इसलिए ज़्यादा धंसता है। लेकिन जब हम लोग लेट जाते हैं तो लेटने पर पैर के जब पैर पे, पेट पे, पीठ पे, माथा पे, सभी जगह हमारा भार बट जाता है, इसी कारण कम धंसता है, ठीक है। आप लोग समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का क्या हो जाएगा right answer, option number A. चलिए क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः क्या कहता है, चंद्रमा का द्रव्यमान कितना होता है? चंद्रमा का द्रव्यमान कितना होता है? क्वेश्चन नंबर छः क्या कहता है? चंद्रमा का द्रव्यमान कितना होता है? तो चंद्रमा का द्रव्यमान seven point three six into ten to the power बाईस के जी होता है। कितना होता है? सात दशमलव छः थ्री छः गुने दस के पावर बाईस होता है, बाईस के जी होता है, ठीक है। तो यानी छः का राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर कमेंट करके बताइएगा कैसा लग रहा है आपको क्वेश्चंस, बताइएगा बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस है या नहीं। अगर अच्छा है तो यस करिए, यस लिखिए कमेंट में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है निम्नलिखित में से सदिश राशि है। अब इनमें से सदिश राशि कौन सा है इनमें से? तो जो भी वीडियो को देख रहे हैं लाइक जरूर करते चलिएगा, वीडियो को लाइक करिए, तभी हम लोग और भी बहुत अच्छी की तरह से आपको समझाने का प्रयास करेंगे ताकि आप और अच्छे से समझ पाएँ। तो इसका सेवन का क्या हो जाएगा राइट आंसर? भार हो जाएगा, यानी सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब कैसे भार हुआ? तो भार का एक फॉर्मूला होता है एम जी, ठीक है, क्या होता है? एम जी होता है। अब एम तो भाई मास है तो ये तो अदिश राशि है, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन ये क्या है? जी गुरुत्वाकर्षण बल है, ये क्या है? एक तरह का बल है, तो बल क्या होता है? सदिश राशि होता है, और सदिश गुने अदिश क्या होता है? हमेशा सदिश ही होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी हो गया। समझ में आ गया ना कैसे सदिश राशि हुआ? इसी तरह से हम समझाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है? निम्नलिखित में से कौन सा बल सदैव आकर्षण बल करता है? तो सदैव आकर्षण बल कौन सा बल देता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल हमेशा आकर्षण करता है, न कि विकर्षण भी करता है, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा। तो आठ का क्या हो जाएगा right answer? Option number A. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण कितना होता है? पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण कितना होता है? अब त्वरण की बात की ओर आते हैं तो उसका त्वरण कितना होता है? तो इसका त्वरण होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड होता है। कितना होता है? 9.8 मीटर पर सेकेंड होता है, यानी 9 का क्या हो जाएगा राइट आंसर? Option number A, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 कहता है हमारी पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है परंतु कभी अपने पथ से विचलित नहीं होती, इसका कारण क्या है? जैसे कि सूर्य के चारों ओर जब पृथ्वी चक्कर लगाती है एक चक्कर में, वह ना इधर जाती है ना इधर जाती है, क्यों नहीं जाती है? कि क्या कारण है कि वह इधर उधर नहीं जाती, अपने अक्ष पर ही घूमते रहती है? तो इसका मेन कारण क्या है? तो इसका मेन कारण है ब्रह्मांड के दो पिंडों के मध्य एक खास तरह का बल, आकर्षण बल लगता है, जिसके कारण पृथ्वी अपने पथ से नियत रूप में बनी होती है, ठीक है, खास बल के कारण, ठीक है। और वो बल कौन सा है? तो गुरुत्वाकर्षण बल भी है और साथ में अभिकेंद्र बल और अपकेंद्र बल, ये तीनों बल लगते हैं तभी ये पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, ठीक है। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। यानी दस का क्या हो जाएगा right answer? Option number B. चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कहता है, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह आ गया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है एक वस्तु ऊपर की ओर नीचे गिरती है तो किस प्रकार गति करेगी। जब किसी वस्तु को ऊपर फेंकते हैं और फिर वह नीचे की ओर गिरता है, क्या नीचे की ओर गिरता है तो कैसा गति होगा उसका, तो इसका गति समान त्वरित होगा। कैसा होगा, समान त्वरित होगा। यानी ग्यारह का क्या हो जाएगा right answer, option number B हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है पृथ्वी की सतह से ऊपर फेंकी हुई वस्तु तथा ऊपर से नीचे गिरती हुई वस्तु के बारे में निम्न में निम्न कथनों पर विचार करें तथा और कथन सत्य बताएं। देखिए एक वस्तु क्या कर रहा है, पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर फेंकी गई वस्तु, एक वस्तु ऊपर फेंका जा रहा है, क्या एक वस्तु ऊपर फेंका जा रहा है और एक वस्तु क्या हो रहा है, ऊपर से नीचे की ओर गिरती वस्तु के बारे में क्या है, अब वस्तु क्या हो रहा है, नीचे गिर रहा है, तो उसके बारे में क्या ख्याल है। ठीक है, तो क्या ख्याल है, तो इसका पहला चाल देखिए पहले ऊपर गया, ऊपर गया जो चाल और इसका जो नीचे गिरने का चाल दोनों ही क्या होगा, बराबर हो, समान त्वरित, समान त्वरित गति होगा। ठीक है, तो यानी क्या हो जाएगा राइट आंसर, इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है यूनिवर्सल गुरुत्वाकर्षण बल है, जो सार्वत्रिक गुरुत्वीय बल है वो है क्या है, क्या है, तो इसका बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह प्रत्येक के दो वस्तुओं के बीच लगने वाला क्या है, आकर्षण बल है। दो वस्तुओं के बीच, यानी एक वस्तु यहाँ एक वस्तु यहाँ, जैसे कि हमारा पृथ्वी और हम लोग, हम लोग हुए ना, दोनों को बीच में जो बल लग रहा है उसको हम लोग क्या कहते हैं, गुरुत्वीय बल कहते हैं। यानी तेरह का क्या जाएगा right answer option number B. चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कहता है, निम्न कथनों पर विचार करें और सत्य कथन की जांच करें। निम्न में से कौन सा कथन सही है और बताइए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तुएं जिनका द्रव्यमान चाहे कितना भी हो, वो कितना भी गुना भारी हो, लेकिन वह समान समय पर ही पृथ्वी के तल पर आएंगी, एकदम निश्चित समय पर। ठीक है, क्या निश्चित समय पर हम इसका गणना कर पाते हैं। अगर किसी वस्तु को हम लोग ऊपर फेंकते हैं वो कितने सेकंड में नीचे आएगी, इसका गणना हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है पृथ्वी की त्रिज्या लगभग कितने किलोमीटर होती है। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आने वाले, आने वाले हैं इस बार 2020 में, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर होगा चौदह सौ किलोमीटर। कितना होता है पृथ्वी की त्रिज्या, चौदह सौ किलोमीटर लगभग होता है। यानी पंद्रह का राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है निम्न में से किस वैज्ञानिक ने जी का मान ज्ञात किया था। जी का मान कौन से वैज्ञानिक ने ज्ञात किया था, तो वो ज्ञात किए थे हेनरी कैवेंडिश ने। हेनरी कैवेंडिश ने ज्ञात किए थे, तो यानी 16 का क्या हो जाएगा right answer option number B हो जाएगा। कौन किए थे? हेनरी कैवेंडिश, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 क्या कहता है? निम्नलिखित में से द्रव्यमान के बारे में सत्य है। द्रव्यमान के बारे में कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए द्रव्यमान के बारे में सही है। वस्तु के जड़त्व की माप करता है। क्या करता है? वस्तु के जड़त्व की माप करता है द्रव्यमान, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 18 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 18 कहता है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण बल सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है? सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण बल का? तो इसका महत्वपूर्ण पहलू है संसार की सभी वस्तुएं पृथ्वी के तल से जुड़ी रहती है, ठीक है। जैसे कि हम लोग पृथ्वी के तल से जुड़े रहते हैं, हम लोग उड़ नहीं पाते हैं, यही कारण है, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। यानी 18 का क्या हो जाएगा right answer option number A. चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 19 हमारा न्यूमेरिकल है। तो क्वेश्चन नंबर 19 क्या कहता है कि यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान कितना है, 50 केजी है, द्रव्यमान मिल गया, तो वस्तु का उसका भार कितना होगा? भार अब हमें ज्ञात करना है। तो भार बराबर हम लोग फार्मूला जाते हैं डब्लू बराबर एम इंटू जी। जी का मान आपको पता होगा 9.8 होता है, ठीक है, और 50 होता है, द्रव्यमान हमारा एम दिया हुआ है, तो दोनों को गुना कर दीजिए तो कितना होगा, लगभग आएगा हमारा कितना, 500 न्यूटन के आसपास। कितना आएगा, 500 न्यूटन के आसपास। यानी 19 का क्या हो जाएगा right answer option number B. चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 कहता है न्यूटन के ग्रेविटेशनल बल के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो और ये लास्ट क्वेश्चन है, तो इसका कौन सा कथन है जो सही है? तो इसका कौन सा कथन है? तो इसका कथन है ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी, ये दोनों सही है। तो ये दोनों कैसे सही है चलिए पढ़ते हैं। तो यह दो द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होता है, ये दो द्रव्यमान के मध्य के बीच की दूरी के समानुपाती होता है। तो ये क्वेश्चन इस तरह से एक फॉर्मूला होता है, एफ बराबर फॉर्मूला है G into M one into M two by क्या होता है आर टू, ये फॉर्मूला होता है, इसके कारण ये वाला सही है, ठीक है। एफ बराबर, फिर से मैं बोल रहा हूँ, एफ बराबर G into M one into M two by R square, इसके कारण ये वाला दोनों सही हो जाएगा। यानी 20 का क्या राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आपको क्लास के टाइम के बारे में पता चल गया होगा कितना हो रहा है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ, सुबह में 8 बजे और शाम को 5:30 बजे, ठीक है। आप लोग उस समय ऑनलाइन रहिएगा, हमारे चैनल से प्रीमियर चालू रहेगा। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। तो जय हिंद, जय भारत।